ग्रामीड एवं महिलाओं ने विरोध प्रदर्शन कर ग्राम प्रधान पर ग्राम समाज की भूमी पर अवैद कब्जा करके उस पर मकान बनाने का आरोप लगाया है ग्रामीडों ने तहसीलदार को शिकायती पत्र दे कर मामने की जाच करते हुए अवैद कब्जा हटवाने की मांग की है असमॉली ब्लॉक छेतर के गाउं बेला के ग्रामीड एवं महिलाओं ने ग्राम प्रधान के खिलाफ नारे बाजी की ग्रामिलों ने तहसिलदार रवी सुनकर को शिकायती पत्र देकर बताया कि ग्राम प्रधान ने ग्राम समाच की खाली पड़ी भूम retro पर सरकारी निरमाण कारे शुरू कराया था ग्राम प्रधान बावू से लोगों ने पोचा तो गाउं में उच्छित दर विक्रेता की दुकान के लिए निर्माड करने की बात कहकर वापस भेज दिया आरोप है कि निर्माड पूरा होने के बाद ग्राम प्रधान परिवार के साथ मकान में रहने लगा लोगों ने विरोद किया तो गराम प्राधान ने दबंगे दिखाते हुए गरामीडों के साथ गाली गलोच करनी शुरू करती गरामीडों ने तहसिस्य दार से माङले की जाच करवाकर गराम प्राधान के खिलाफ कार्यवाही की मां की है सब दसकों से सदियों से ये जो है ग्राम समाज के नाम भूमी थी आज भी फड़ निकाले हैं तो ग्राम समाज के नामी आ रही है कोड़ी के गड़ों के नाम से और परधान जी ने लोगों को ये जहांसा दिया कि यहां जो है खाद्य विवाग की दुकान बन रही है जब खाद्य विवाग की सुनके सरकारी कार रियोजना सुनके जो किरामीडों नो कोई आपत्ती जाहिर नहीं की लेकिन जैसे निर्माड पूर्रे हुआ तो प्रदान जी ने अपना रेंसेन और एक परोड़ अपने परोसी का रेंसेन इसमें स्टार्ट कर दिया लोगों ने पूखा की यह चल रहाँ तो उन्होंने किल्दानों उनहें करते कुछ की तभी विफावग जस टारे की यह को आपति जाइर कर दिगा सब विभाग है हाँ सर हमने दिये जिलादीकारी को दिये क्या जबा मिला कोई रैस्पोंस नहीं आया भी तक सर उप्जलादीकारी को दिये कोई रैस्पोंस नहीं आया तैसिल्दार जी को दिये उन्हों कभी कोई रैस्पोंस नहीं मिल रहा है यहां कपचा करने से तले क्या था कूड़ी के गड़े थे सर किसना समय हुगा कपचा हमने तो अपने होश में कूड़ी के गड़े देगे हैं कपचा हुए लगवा कि एक महीना हो चुका है बेला का बिलोक असमोली में परदाज जिला संबल परदाज देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर